नमस्कार, स्वागत है आपके अपने चनल नीज़ टेक सो में Amazfit ने अपने इंट्री लेबले स्मार्ट वाच बीप सीरीज के दो न्यू मॉडल बीप 3 और बीप 3 प्रो को विकरी के लिए उपलब्द करा दिया है जिसको आप Amazon, Flipkart या Amazfit के Official Base Site से पर्चेश कर सकते हैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिशन में इसका लिंक दिया हुआ है जहां से आप सेम प्राइस में भी पर्चेश कर सकते हैं और इस वीडियो को भी सपोर्ट कर सकते हैं तो चैनल के साथ जूरी रही है क्योंकि यहां डिभाइस के फीचर और फंक्सन को सिर्फ बताया ही नहीं बलकि उसे अलग-अलग माप दंट पर परिच्छन भी करके दिखा जाता है इसको उन बॉक्स करने पर स्मार्ट वाच, मैंगेटिक चार्जिंग, USB, केबल, केस और यूजर मेनुवल मिल जाता है जैसा कि सभी अमेज़ पीट स्मार्ट वाच के साथ मिलता है इस प्लास्टिक रेपर को निकालने के बाद इसके बटन को लॉंग प्रिस करके इसको स्टार्ट कर लेंगे और किसी भी Android या iOS डिवाइस में जैप एप डाउनलोड करके इसको कनेक्ट कर लेंगे कनेक्ट करते समय हम ध्यान में करेंगे कि GPS और Bluetooth आन हो तता इसे QR या non QR दोनों में से किसी एक माध्यम द्वारा कनेक्ट किया जा सकता है वीप स्रीज के फिछले models की तरह इसका body material भी प्लास्टिक का ही बना हुआ है लेकिन health reading sensors का position जो पहले square में था अब उसको vertical में किया गया है स्ट्रेप joints tails जो हाइड हो चुके हैं सिर्कन मेटरियल से बने इस स्ट्रेप का बकल क्लासिक पीन वाला है और इस स्ट्रेप को असानी से remove कर रह सकता पड़ने पर चेंज किया जा सकता है स्ट्रेट लाइनिंग के टेक्चर में इस स्ट्रेप को लाया गया है जो काफी attractive दीख रहा है और anti fingerprint coating 2.5D temper glass बीस में दिया गया है 1.6 in size का TFT touch skin दिया गया है जो previous सभी Beep series के smart watch से बड़ी है इसलिए company इसको think beep का punchline tag देकर Beep 3 को promote कर रही है Amazfit Beep 3 या Beep 3 Pro का वजन 33 ग्राम है जबकि Amazfit Beep U का वजन 31 ग्राम है यानि Beep series के सभी smart watch बहुत ही lightweight होते हैं और बहुत ही comfortable किसी भी कलाई में अची तरह fit हो जाते हैं watch screen को उपर से नीचे swap करने पर दोनों ही watch में quick access menu मिल जाता है जिसमें do not disturb alarm brightness setting के साथ साथ battery percentage तता Bluetooth connectivity के status भी दिखने को मिल जाते हैं और दोनों ही watch screen में नीचे से उपर swap करने पर सभी message notification के content दिखने को मिल जाते हैं Beep 3 तता Beep U दोनों ही single button के साथ आते हैं जिसको one quick press द्वारा list menu प्राप्ट किया सकता है open menu से बैक जाने तथा home face पे जाने के लिए भी इसी बटन का यूज किया जाता है और लगभग 3 second press and hold करके रखने पर by default workout mode मिल जाता है जिसको setting में preference menu में जाकर change किया जा सकता है आप अपने हो सकता है कि हिसाब से इस workout के जगह पे activity goal आप चाहें वहाँ पे जाकर सकते हैं और इस बटन को पांच सेकंड से ज्यादा होल्ड करके रखने पर यह सट डाउन का बटन आयाता है दोनों ये smart watch में screen lock दिया गया है जो बहुत ही काम के हैं जो accidental touch से होने वाले असुविधा से भी बचाता है तथा safety के लिए भी ये useful है इसे भी smart watch के button को single one press द्वारा unlock किया जा सकता है auto screen off दोनों में 15 seconds का maximum दिया गया है और rise to wake अच्छा वर्ग करता है outdoor में भी इसकी visibility अच्छी है और दोनों में मिला जुला के feature और function लगबक सेम ही है और इसके screen के size को छोड़ के बाकी सब चीज आपको एक दूसरे में जो मौजूद है वो आपको एक दूसरे में मिल जाएग camera remote feature द्वारा connected smartphone के camera को operate कर सकते हैं इसके लिए mobile jet app में lab setting द्वारा pair करना होता है जैसा कि आपको screen पर PIP में दिख रहा है find my phone feature भी इसमें मौजूद है जो की connected smartphone की स्थिति को बताता है विप 3 में दो तथा विप U में तीन watch face pre inbuilt है जिसमें से एक को आप जेब एप द्वारा कस्टमाइज कर सकते हैं और इस जेब एप में लगभग 50 प्लस watch face available है जिसको आप अपने एक्षा कनुसार चेंज कर सकते हैं दोनों ये smart watch में जो incoming call notification आते हैं उनको आप cut कर सकते हैं silent कर सकते हैं या pre inbuilt message द्वारा इसको reply कर सकते हैं अथवा preset कोई भी un message को mobile के जेब एप द्वारा आप बनाकर उसके द्वारा भी reply कर सकते हैं दोनों smart watch में लगभग 60 प्लस sports mode मिल जाते हैं और उनके data accuracy इस price range के में जबकि BPU में 43 मिलता है calorie burn average heart rate 23 में 116 BPM रहता है जबकि BPU में 114 BPM रहता है स्मार्ट वाच में blood oxygen level I mean SPOP की reading Oximeter के reading से match खा रहा है जो कि 98 है साथ ही heart rate का भी reading जो लगभग Oximeter के सामान ने है और इसका stress level जो है वो भी दोनों smart watch का सेम ही है sleep monitoring काफी impressive है दोनों smart watch का जिसमें deep sleeping light sleeping awake और dream rapid eye movement जैसे feature को अलग-अलग graphical way में data मुहया करा देता है और जैसा कि आपको PIP में दी करा यहां पे sleep score जो दोनों smart watch में 77 है sleep duration 5 hour 20 minute है और deep sleeping में दोनों में कुछ फर्क आगए overall data अच्छे प्राप्त हुए क्योंकि इसमें लगे sensors अच्छे हैं फिर भी इस data को medical प्रमानिकता नहीं दी जाती है क्योंकि यह medical device नहीं है सिर्फ reference के लिए है और ऐसा इसके box पे भी दिखा हुआ है दोनों smart watch 5 ATM water resistance grid के साथ आता है अर्थात इनको 50 meter या 164 feet गहरे पानी के अंदर यूज किया जा सकता है मतलब कि यह swimming के लिए भी उप्यूकत है बीप 3 में 280 mh तथा बीप यू में 230 mh लिथियम पॉलीमर बैटरी इन बिल्ड है जो की इस फीट ने बीप 3 के GPS वाले smart watch को बीप 3 प्रो का नाम दिया है जैसा कि बीगत वर्स में बीप यू के GPS वाले smart watch को बीप यू प्रो का नाम दिया गया था बीप स्रीश के सब ये smart watch अपने अच्छी बैटरी बैक आप लाइट वेट और हेल्ट और स्पोर्स समान नीथ एक यू से